डिस्प्ले एड्स की भी बात भी कर ली, सर्च एड्स की बात भी कर ली, तो हमें ऐसा लग रहा है कि जैसे Google AdWords अब कंप्लीट हो गया, हम Google AdWords समझ चुके हैं। लेकिन एक चीज़ और रह गई है जिसको हम कहते हैं वीडियो एड्स। अब ये वीडियो एड्स हम आ, समझते तो यही है कि यूट्यूब के ऊपर चल रही होती हैं और यूट्यूब के थ्रू ही सबको मैनेज कर रहे होते हैं हम लोग, लेकिन टेक्निकली Google AdWords के थ्रू ही ये वीडियो एड्स भी मैनेज हो रही होती हैं और डिस्पर्स हो रही होती हैं। इस पूरे के पूरे प्लेटफॉर्म को नाम दिया है गूगल ने TrueView का। TrueView से मुराद ये है कि ये वो एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म है जो आप Google AdWords के थ्रू यूज़ कर रहे होते हैं कि जिसके अंदर आप वीडियो एड्स को पब्लिश करते हैं यूट्यूब की वेबसाइट पे या दूसरी वेबसाइट्स के ऊपर। तो वीडियोस तो होती हैं यूट्यूब की एज एन एडवर्टाइजमेंट, वो यूट्यूब पे भी पब्लिश हो रही होती हैं और दूसरी वेबसाइट पे भी पब्लिश हो रही हैं, जिस उसी तरीके से जिस तरीके से डिस्प्ले एड्स हो रही होती हैं। अब जो वीडियोस आप अपलोड कर रहे होते हैं वो दो तरह की हैं। पहली है एड्स इन स्ट्रीम एड्स जो TrueView आपको अलाउ करता है। इन स्ट्रीम एड्स वही हैं कि जो आ, वीडियो के दौरान चल रही होती हैं, वीडियो से पहले चल रही होती हैं, उसमें स्किप और नॉन स्किप की ऑप्शन भी होती है। ज़्यादातर उनकी ड्यूरेशन तीस सेकंड की होती है, पाँच सेकंड के बाद स्किप दिस एड का बटन भी अपीयर हो रहा होता है और आपको चार्ज गूगल कर रहा होता है या TrueView चार्ज कर रहा होता है पे पर क्लिक के हिसाब से। तो जितने लोग उसको क्लिक करेंगे उस लिहाज से आपकी चार्जिंग हो रही होगी। या दूसरा वही मैकेनिज्म है इंप्रेशन कि जितने लोग उसको जितने लोगों तक वो ऐड पहुंच रही है उस लिहाज से गूगल आपको चार्ज करेगा। दूसरी टाइप ऑफ एड्स हैं वीडियो डिस्कवरी एड्स। ये वो एड्स हैं जो बिल्कुल नॉर्मल दूसरी वीडियोस की तरह ही दिख रही होती हैं, सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद एड्स हैं, बाकी वीडियोस के दरमियान में ये अपीयर हो रही होती हैं, यूट्यूब सर्च के अंदर ये अपीयर हो रही होती हैं और दूसरी वेबसाइट्स के अंदर भी जो वीडियोस हैं उनके दरमियान भी ये वाली एड्स जो हैं वो अपीयर हो रही होती हैं और उनकी क्लिकेबिलिटी रेट ज़रा ज़्यादा होता है। लेकिन दोस्तों ये TrueView इतना इंपॉर्टेंट क्यों बनता जा रहा है पिछले एक डेढ़ साल से? उसकी वजह ये है कि जैसे जैसे कंटेंट बढ़ रहा है इंटरनेट के ऊपर तो सर्च एड और डिस्प्ले एड्स बहुत सारी कंपनीज अब यूज़ कर रही हैं। वीडियो एड्स कम कंपनीज यूज़ करती हैं क्योंकि प्रोडक्शन वीडियो जो है वो हर बंदे के बस का काम नहीं है, जिसकी वजह से वीडियो एड की रीचेबिलिटी और क्लिकेबिलिटी ज़्यादा हो रही है, आ, इसकी डिमांड भी ज़्यादा बढ़ती जा रही है और चंद इंपॉर्टेंट रीजंस हैं कि जिसकी वजह से TrueView जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म बनता जा रहा है। सबसे पहले रीज़न उसके अंदर ये है कि TrueView provides you a low cost solution to video advertisement. Video advertisement कहाँ हुआ करती थी पहले? ट्रेडिशनली टेलीविज़न के ऊपर। टेलीविज़न के ऊपर cost of video advertisement is very expensive, बहुत महंगी है वीडियो एडवर्टाइजमेंट टेलीविज़न के ऊपर। तो इस वजह से low cost solution TrueView आपको प्रोवाइड करता है कि जिसके थ्रू आप अपना इश्तिहार वीडियो की फॉर्म में लोगों तक पहुंचा सकते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो आप वीडियो एड्स चला रहे हैं TrueView को यूज़ करके, वो दूसरी वीडियोस की तरह ही दिख रही हैं बिल्कुल। यानी कि एक यूज़र एक सर्टन माइंडसेट में बैठा हुआ है और वो सर्च कर रहा है और वीडियोस देख रहा है, उसके दरमियान उसको उसी से मिलती जुलती वीडियोस अपीयर होती है, तो क्लिकेबिलिटी ज़्यादा होगी या कम होगी? ज़्यादा होगी। इसकी वजह से भी TrueView की इंपॉर्टेंस बढ़ती जा रही है, क्योंकि वीडियो ऐड होता है, कंटेंट होता है, उसी तरह कंटेंट जिस तरह हम सर्च कर रहे होते हैं वो सामने आ रहा होता है, तो क्लिक ज़्यादा हो रहे होते हैं, हैंस क्लिकेबिलिटी और कन्वर्जन रेट भी बढ़ रहा होता है। तीसरे नंबर पर पॉइंट है कि यू पे पर एंगेज्ड कस्टमर। आपने लोगों को एड्स दिखा दी, वीडियो एड्स, लेकिन आपके पास ये चॉइस है कि आप सिर्फ उन लोगों को जहन में रखकर पैसे पे कर सकते हैं जिन्होंने आपकी ऐड के ऊपर क्लिक किया है। टेलीविज़न में ये ऑप्शन मिलती है हमें क्या? नहीं, टेलीविज़न में कहते हैं भाई ये तीस सेकंड का स्पॉट है या पंद्रह सेकंड का स्पॉट है, इसके इतने लाख रुपए दे दो। यहाँ आपके पास ऑप्शन है कि सिर्फ उन लोगों के पैसे दें कि जिन्होंने आपकी वीडियो ऐड के ऊपर क्लिक किया। तो that is a very good option of TrueView also. चौथी ऑप्शन है फ्री कन्वर्जन, मेरी पर्सनल फेवरेट ऑप्शन जिसकी वजह से मैं TrueView यूज़ करता हूँ। What is a free conversion? Free conversion से मुराद ये है कि आ, आपने किसी को ऐड दिखाई, उसने आपकी ऐड पर क्लिक नहीं किया तो आपको कन्वर्जन हुई नहीं, आपने गूगल को पे नहीं किया, लेकिन उसने आपकी ऐड को देख के, आपका वेबसाइट देख के डायरेक्टली जाके आपकी वेबसाइट पर लॉगिन कर लिया। That is called free conversion. और वीडियो एड्स और यूट्यूब एड्स के अंदर मेरा एक्सपीरियंस कहता है कि फ्री कन्वर्जन सबसे ज़्यादा हो रही होती है। लोग वीडियो पे क्लिक नहीं करते, लेकिन वो वेबसाइट के ऊपर जाके विजिट कर रहे होते हैं। ये वीडियो ऐड का आप इसको पॉजिटिव पॉइंट कह दें या नेगेटिव पॉइंट कह दें, लेकिन मेरे नज़दीक TrueView यूज़ करने का ये सबसे बड़ा फ़ायदा है कि फ्री कन्वर्जन आपकी अक्सर बहुत अच्छी हो रही होती है अगर आपने अपना कंटेंट इस तरीके से प्रेजेंट किया हुआ है कि वेबसाइट एड्रेस या आपका final destination address clear cut आसान लफ्ज़ों में लिखा हुआ है, तो लोग वीडियो एक तरफ खुली होती है और दूसरी वीडियो के अंदर उस वेबसाइट के ऊपर जाके खुद ब खुद देख रहे होते हैं कि क्या चीज़ अवेलेबल है। और लास्ट के अंदर कि ये तमाम एड्स जो TrueView आपको प्रोवाइड कर रहा होता है बनाने के लिए प्लेटफॉर्म, ये सारी कंटेक्सचुअल एड्स होती हैं, यानी कि ये आप एक कॉन्टेक्स्ट को जहन में रख के, एक सीन को जहन में रख के आप ये बना रहे होते हैं, या आप उन यूज़र्स को जहन में रख के बना रहे होते हैं जो इस तरह की ऐड देखना पसंद करते हैं। तो वही बात कि क्लिकेबिलिटी और कन्वर्जन रेट ज़्यादा होता है। तो दोस्तों अब जैसे जैसे फोकस वीडियो एड्स पे आ रहा है, फेसबुक भी वीडियो एड्स पे फोकस कर रहा है, गूगल भी वीडियो एड्स पे फोकस कर रहा है, तो आपको भी अब चाहिए कि वीडियो एड्स की तरफ अपना रुझान लेके जाएं, वीडियो की शूटिंग करें जैसे हमने सीखा था, और वीडियो एड्स को पोस्ट करना शुरू करें और देखिए और लर्न करें कि किस तरीके से वीडियो एड्स के थ्रू आप कन्वर्जन रेट को बेहतर बना सकते हैं।